प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के लिए आईश्री सोनल मां के कल्याणकारी प्रयासों की सराहना की है। सोनल मां के शताब्दी जयंती समारोह पर अपने वर्चुअल संबोधन में उन्होंने कहा कि आईश्री सोनल मां का पूरा जीवन राष्ट्र और जन कल्याण को समर्पित था। श्री मोदी ने कहा कि विभाजन के दौरान सोनल मां ने जूनागढ़ की रक्षा के लिए संघर्ष किया था। श्री मोदी ने कहा कि आईश्री सोनल मां इस बात का उदाहरण है कि भारत महान आत्माओं की भूमि रही है। उन्होंने कहा कि सौराष्ट्र सहित गुजरात के कई संत महात्माओं ने मानवता का संदेश दिया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सोनल मां आधुनिक जगत के लिए प्रकाश की एक किरण की तरह है। उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा, मानवता की शिक्षा और प्रायश्चित के संदेश ने उनके व्यक्तित्व को बहुत आकर्षक बना दिया था।
प्रकाश स्तंभ की तरह थी। उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा, उनकी मानवीय शिक्षाएँ, उनकी तपस्या, इससे उनके व्यक्तित्व में एक अद्भुत दैवीय आकर्षण पैदा होता था। उसकी अनुभूति आज भी जूनागढ़ और मढ़ड़ा के सोनल धाम में की जा सकती है। भाइयों बहनों, सोनल मां का पूरा जीवन जनकल्याण के लिए, देश और धर्म की सेवा के लिए समर्पित रहा।
प्रधानमंत्री श्री मोदी ने कहा कि सोनल मां हमेशा हमारे साथ बनी रहेंगी।